एल डब्ल्यू अफेक्टेड एरिया जो कि नक्सल अफेक्टेड एरिया जो बोलते हैं, वहीं पर जो बीएसएफ आने के बाद यहीं का सिक्योरिटी सीनियर सीनियर में बहुत सारे चेंजेस आए हैं कि नक्सल यहाँ से भाग गए हैं और सेंट्रल गवर्नमेंट का जो बेनिफिट वर्क है वो लोगों के पास पहुँच रहा है। ये कैसे देख रहे हैं इसको?
देखिए, एक समय में इस तरह रास्ता घाट खराब था, जिसके कारण से हमारा सब चीज़ स्पीड जो था वो कम हो गया था। इस जिसके कारण से हमारे नक्सलवाद एरिया में हमारे साथ छिनताई किया जाता था, मर्डर होता था, रेप होता था। तो आज का दिन में रोड कनेक्टिविटी जो इतना सुंदर बन गया है, मोदी जी सरकार के आने के बाद में रास्ता घाट, रोड रास्ता इतना स्मूथली बन गया है, जिसके कारण से अभी सारा इस प्रकार से जो घटना घट रही थी वो आज का दिन में बंद पड़ा हुआ है और ये डेवलपमेंट हो रहा है।
बीएसएफ को कितना शेयर देना चाहिए?
देखिए, बीएसएफ ने जिस प्रकार से आ, काम कर रहा है और घाट घाट में बैठा है, फॉरेस्ट जंगल के अंदर में बैठ के सुरक्षा दे रहा है आम जनता को, मैं उनको सैल्यूट करता हूँ।
निश्चित रूपे सर बीएसएफଙ୍କର ଯେଉଁ କାର୍ଯ୍ୟ ରହିଛି malkangiri ଜିଲ୍ଲାରେ, କାହିଁକିନା ଯେତେବେଳେ ସ୍ୱାଭିମାନ ଅଞ୍ଚଳରେ ମାଓବାଦୀମାନଙ୍କର ଦବଦବା ରହୁଥିଲା, ସେହି ସମୟରେ ସ୍ୱାଭିମାନ ଅଞ୍ଚଳର ପ୍ରତିଟି ମାଓଗଡ଼କୁ ବିଏସ୍ଏଫ୍ ଅକ୍ତିଆର କଲା। ତାପରେ ସ୍ୱାଭିମାନ ଅଞ୍ଚଳ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାବେ ପଛଘୁଞ୍ଚା ଦେଇଛନ୍ତି ମାଓବାଦୀ। ତା ସହିତ ଅଞ୍ଚଳରେ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାରଙ୍କ ବିଭିନ୍ନ ଯୋଜନା କାମ କରୁଛି। सर, और एक बात है कि जो सेंट्रल स्कीम वगैरह है जो भी है, उन उन लोग उस स्कीम वगैरह को डिस्ट्रिक्ट में या स्टेट में इम्प्लीमेंट नहीं किया जा रहा है, इस जो क्यों नहीं किया जा रहा है?
देखिए, मैं राज्य सरकार से विनती करना चाहता हूँ, विशेषकर आयुष्मान भारत, किसान सम्मान निधि, किसान बीमा योजना, ये तीन चीज़ है जो साधारण गरीब मजदूर से जुड़ा हुआ है। अगर इस योजना को अच्छी तरह से इम्प्लीमेंट कर, जनता ने आशीर्वाद दिया है, आपको नेता बनाया है, चेयर पे बैठाया है, सीएम बनाया है, मंत्री बनाया है, एमएलए बनाया है, एमपी बनाया है, चले ना हम सब मिल के इन गरीब मजदूर के पास हम लोग खड़ा होंगे। केंद्र और राज्य सरकार मिल के इस योजना को, किसान सम्मान निधि छः हज़ार रुपया है, आयुष्मान भारत पाँच लाख रुपया है, ये सारा योजना को हम क्यों ना इम्प्लीमेंट करते हैं। इस ये अगर इम्प्लीमेंट हो जाता है तो पाँच लाख का मेडिकल इंश्योरेंस है, इससे हमारा माँ का, हमारा बाप का, हमारा बहन, हमारा बच्चा का आयु, अगर बीमार है, इलाज नहीं करेंगे तो हम इस दुनिया से खो बैठेंगे, तो वो वो तो ज़िंदगी जीने से पहले दुनिया को छोड़ बैठेंगे पैसा नहीं होने के कारण से। अगर ये मेडिकल इंश्योरेंस इनको मिल जाता है तो इलाज करेंगे, बच जाएंगे, आयु उनका लंबा हो जाएगा। ये सबसे बड़ी बात है। अगर सच में अगर हम इनका गरीब मजदूर का ज़िंदगी अगर लंबा ना चाहता है तो ये पाँच लाख का इंश्योरेंस हमें किसी भी तरह गरीब तक पहुंचना चाहिए।